कि अपने देखा इस सांदार कारिक्रम के आजएक मुसर लखड़ा वाला और जुबेर लखड़ा वाला हमारे साथ में है मैं जानना चाहूंगा सर यह जो प्रोग्राम हुआ उसके बारे में आपको क्या कहना है यह प्रोग्राम हर साल होता है और बहुत ही अच्छी तरह के से होता है हम चाहते हैं कि मुंबई लेवल, महारेस्ट्र लेवल, इंडिया लेवल पर हर आदमी यहां पर जोइन वे और पाटिसिपेट करें ताके अपना इंडिया का नाम हो और हम चाहते हैं कि हमेशा यह ओर्गिनाइज जो हमारेस्ट्र ग्रूप का जो है और लकड़ावला ग्रूप का जो है वह हमेशा होता रहे उनके लिए आप लोग सब दुआ देते रहें कि हमेशाम करते रहें अच्छी तरह रहा फर्स सेकंड ठर्ट जो नहीं आए उसके लिए भी हमको खुशी है कि आते साल और इंप्रूव होगे और आते साल वो प्राइस यह लेंगे इसमें हमारी अकैडमी जो है वह हिंदुस्तान में बड़े पैमाने पर फैले उसके लिए कुछ यूजना है हम तो चाहते हैं कि इप्रूस्तान के हर कोने-पोने तक हर बच्चा राइडर होने और अपने एक शोग को उपर लेकर आए बाकि बच्चों को उपर भी होता है कि जिनका शोग होता है वो आते है और जो यह पार्टिसिपंट एक नया है जैसे पर अंब इंडिया के अंदर करें किरेंड का बड़ा बड़ा क्रेंजर है पर यह थोगा उनके लिए मया हूं इसके लिए इसको फ्रोमोट करने के लिए और अजनाइस कि आ है और हम लोग करते हैं इंशाला करते रहे हैं अच्छाने को पर बताईए कि अक्डमी कैसा काम दर रही है यहां पर जिए रहने के लिए हर तरह की यहां सुवीदा है और हम चाहते हैं कि अगर कोई सुवीदा कम है तो हमको कोई सजेशन दो हम और सुवीदा इसमें करेंगे यह हमारी यह आस्ता है कि हम यह सब चिस करेंगे जी सर क्या आज आने वाला भविश्व जो है यह राइडर्स यहां पर हिंगुस्तान में नाम और विश्व में नाम करने जा रहे हैं जी बिल्कुल बिल्कुल सही बात है क्योंकि आगे आने वाले दिनों में एवरी येर यहां स्टूडेंट बढ़ते हैं और हम चाहेंगे कि एवरी येर और बढ़े और जहां तक आमारी आपके चैनल के आवाद जाती है तो हर साल इस्टूरेंट बढ़ना चाहिए एकडमी और आगे बंड़ने चाहिए और पुरे महारश्टा से ने पुरे इंडिया से आने चाहिए आपने सुना यहां बच्चों को तयार करने वाले इंस्ट्रेक्टर ने अच्छी जानकारिया दी हमें यहां पर इस कारिकरम के और इस एकडमी के वेल विसोस भी उपलब्द है विरेन सिंग आवद जी आए हुए है मैं विरेन जी से जानना चाहूँगा कि यह कारिकरम देख करके आपको कैसा लगा नमस्कार यह जो यहां पर स्कूल है राइट टो लिव एकेडेमी यह लगणा वाला गूत में बनाया स्कूल है इसका आप में देखा होगा इट इस नौट अपर अभी इस लाइफस्टाइल तो इन्होंने जो शेह सवारी का स्कूल जालू किया है इसमें चोटे-चोटे- कि अच्छे बच्चे आगे आए और हमारे देश के लिए मेडल देखे आए एशन गेम में नहीं कॉमन वेल्ट में ऑलम्पिक में बिलाए क्योंकि यह बहुत अच्छा स्पोर्ट से एकड़म फिट्नेस जीक स्पोर्ट है इसमें हर बच्चे को इस दम फिटनेस रहता है कि जो घुड़ सवारी आप देख रहें कि चलाना बहुत ही मुश्किन खेले लेकिन इससे बहुत अच्छा रहता है हम यह उम्मीद कर रहे कि इस एकड़मी से सीख के जाए बच्चे देश के लिए ओलम्पिक में एशन केमिस में कॉमन वेल्ट में जरूर अपना देश का ना अच्छे से लोगों है जो इनका जो स्टार्ट है जो बेसिक इतना अच्छा कर रहे है कि आगे जाए जाके यह बच्चों से बहुत ज्यादा उमीदे लगाए जा सकती है कि यह ज़ूर इस खेल में अपना नाम रोशन करेंगे देश का नाम रोशन करेंगे नाम रोशन करेंगे जाए जानका रही है जैसे कि चेता गुड़ा जासी की रही है कानी का घोड़ा हमारे जो देश के स्वतंतों संद्राम में भी गोड़ों ने बहुत बड़ा जोगद्यान दिया है और हमारे देश में सिवाजी महारा जैसे लोगे जो सिप घोड़ों पर ही उन्होंने जुद लड़ा है तो मेरी यह उमीद है कि हमारे बच्चे इस खेल क जरूर आगे बढ़ाएंगे और उन्हों पुरे विश्व में अपना नाम कबाएंगे और उन्हों पूरे विश्व में अपना नाम कबाएंगे